हेलो दोस्तों, तो welcome back to my channel दोस्तों। जो आज की हमारी वीडियो है Gandhi fellowship पे है। तो आज की जो वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ Gandhi fellowship की जर्नी में क्या-क्या हुआ था। ये वीडियो पूरे सीरीज़ बाय सीरीज़ आएगी जिसमें मैं बात करूँगा कि Gandhi fellowship के अंदर क्या-क्या होता है, कौन-कौन से प्रोग्राम चलते हैं, आपकी जर्नी में क्या-क्या कठिनाइयाँ झेलनी पड़ेगी और क्यों मैंने छोड़ा, क्या-क्या करना होता है, पूरा रोड ये चीज़ें। और रोड मैप तो ऑफकोर्स नहीं पता चलने वाला, पागल होते रहते और कहीं भी कुछ भी इसके डिटेल्स नहीं मिलते कि fellowship है क्या भाई, क्या करने जा रहे हैं, एटलीस्ट टाइम तो बर्बाद नहीं हो रहा। तो सारी बातें करेंगे इस वीडियो में। तो जो पहला पार्ट मैं भेजने आज की जो बात करने वाला हूँ, ये जर्नी में मतलब क्या क्या हुआ, कैसे कैसे हुआ, पूरी करिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले वीडियो शुरू होने से पहले मैं एक चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ, वो वो है ये, या राइट, ये डायरी पिरामल फाउंडेशन की जो मुझे मिला था। ऑफकोर्स इसके अंदर कुछ खास नहीं होता, सिंपल सी डायरी है, अलग अलग चीज़ें लिखी है, जहाँ जहाँ गया था स्कूल के ऊपर, कौन कौन से स्कूल में क्या क्या किया मैंने, ये वही चीज़ें सारी है, रिपोर्ट्स है। तो तो अब क्या है कि बात करते हैं, क्या हुआ था कि जनरली हमारे इंडक्शंस हुए थे उड़ीसा के अंदर और मुझे चुना गया था उड़ीसा के लिए एज अ फेलो। और इंडक्शन होने के बाद मुझे इंडक्शन के अंदर पता चला कि मुझे उड़ीसा का कौन सा डिस्ट्रिक्ट दिया गया है जहां मैं जाकर ग्राउंड लेवल पे वर्क करूंगा। हम लोग, मुझे जो उड़ीसा के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट दिया गया वो था सुंदरगढ़। मेरे साथ को फेलो थे, जो फेलो रहते हैं, फेलो के साथ जो बंदे रहते हैं, जो उसके रूम पार्टनर बनने वाले हैं, उसको हम को फेलो कहते हैं। तो जनरली जो हमारा को फेलो था उसको भी मिले थे अलग अलग जगह, झारसुगुड़ा उसे मिले थे डिस्ट्रिक्ट, और एक और बंदा था उसे मिला था संबलपुर डिस्ट्रिक्ट मिला था। और तो ये डिस्ट्रिक्ट्स हमें दिया गया था कि आपको क्या करना है, इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर पूरे ग्राउंड लेवल पे काम करना है। तो हुआ ऐसा कि फिर हम हमें क्या हुआ, इंडक्शन में ये चीज़ें बता गई। इंडक्शन बहुत अच्छा होता है और टाइम काटने के बाद फिर उसके बाद आप सभी चीज़ें समझ लोगे कि क्या करने वाले हो आप ग्राउंड लेवल पे। फिर वो आपको भेज देते आपके डिस्ट्रिक्ट पे, वहीं आपका रूम वहीं मिलता और वहाँ आप रहने के लिए जाते। तो फिर क्या हुआ कि हमारे इंडक्शन पूरे हुए, फिर हम हम तीन फेलो, हमें तीन फेलो को जमा किया गया, मैं था और मेरे दो को, को फेलो को, और उनको बोला गया कि आप एक सेंट्रल वाले डिस्ट्रिक्ट पे रहो, क्योंकि हमारे डिस्ट्रिक्ट थे सुंदरगढ़, संबलपुर और झारसुगुड़ा। ये तीनों डिस्ट्रिक्ट को मिला के एक सेंटर हम लोगों ने खोजा, उन लोगों की तरफ ही से ही खोजा जाता है और उस सेंटर पे हमें भेजा गया। तो वो जो सेंटर जो था वो था संबलपुर। तो हम लोग संबलपुर पहुँचे और क्या हुआ कि हमें ही एटलीस्ट हमें ही रूम ढूंढना था, इनका था कि आप खुद से ही रूम ढूंढे। तो फिर एटलीस्ट हम मेरे को फेलो उड़ीसा के थे तो उनका बहुत हेल्प हुआ कि रूम ढूंढने में, उन्होंने बताया कैसे करना है। फिर हमने ऑनलाइन भी सर्च किया और हमें फाइनली रूम मिला और फिर हम चले गए संबलपुर के लिए। जब तक हमें रूम नहीं मिला था वह तक हम संबलपुर में होटल में स्टे किए थे। स्टे करने का स्टे भी किया और जितने भी खर्चे हुए वो सारे रिइंबर्समेंट हो जाते हैं, सारे पैसे आपके रिइंबर्समेंट हो जाएंगे। जो पैसे खुद से भी खर्चे होते हैं वो भी रिइंबर्समेंट हो जाते हैं। ये अच्छा चीज़ है।
प्रॉब्लम क्या आता है ना कि आपके साथ जब इंडक्शन होगा ना तो उस वक्त आपको एक चीज़ बताया जाएगा। यहाँ से जर्नी काफ़ी मज़ेदार होगी कि जब इंडक्शन होता है उस वक्त बताया जाता है कि आपका जो ये fellowship का जो स्ट्रक्चर है ना वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। इसमें क्या है कि आप एक फेलो की तरह काम करते हो। फेलो के ऊपर होता है पीएल, जिसको प्रोग्राम लीडर कहते हैं। प्रोग्राम लीडर होता है, प्रोग्राम लीडर के ऊपर एसपीएल होता है, एसपीएल के ऊपर भी स्पोक होते हैं। तो ऐसे करके एक सिस्टम बना हुआ है, वो इंडक्शन में ये चीज़ें बताते हैं। अब क्या होता है कि एज अ फेलो आप बहुत सारे फेलो रहते हैं, मेरे साथ भी थे, चौबीस तेईस लोग थे, और तो सभी को अलग अलग डिस्ट्रिक्ट दिया गया था। उड़ीसा के सारे डिस्ट्रिक्ट को धीरे धीरे बांट दिया गया था कि तो ये संभालने वाला एक एक बंदे को एक डिस्ट्रिक्ट दिया गया था। हम लोग थे एसटीपी प्रोग्राम के अंदर। एसटीपी का फुल फॉर्म होता है स्टेट ट्रांसफॉर्मेशन प्रोग्राम। हमें क्या करना, हमें बताया गया कि आपको डिस्ट्रिक्ट के अंदर क्या क्या करना है, वो चीज़ें हमें बताई गई थी, वो भी बताऊंगा आगे। तो फिर क्या हुआ कि हमारे ऊपर पीएल थे। पीएल का काम क्या होता है, पीएल का फुल फॉर्म होता है प्रोग्राम लीडर। तो पीएल का जनरली काम होता है अपने फेलो का ध्यान रखना, फेलो को एक रास्ता दिखाना, just like he is a Gandhi ji and you are the follower and start to follow him. तो ऐसा ही रहता है। तो हमें भी ऐसा ही बोला गया कि जस्ट वो आप उसको उनकी बातें फॉलो करो और जो भी आपकी जर्नी में जो भी डिफ़िकल्टीज आती है एज अ ग्राउंड लेवल कहीं भी, तो वो आपके सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने वाले बंदे होंगे। जो रहता है ना क्वेश्चन होम टू कॉन्टैक्ट, क्योंकि मैं नया डिस्ट्रिक्ट में गया हूँ, एटलीस्ट मैं अलग डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट मूव किया था, अलग स्टेट से दूसरे स्टेट मूव किया था, वहाँ भी अलग डिस्ट्रिक्ट पे मूव किया था। तो एज अ क्वेश्चन आता है फैमिली वालों का या किसी का भी, as a person whom to contact, who is the concern person, तो वो है पीएल। तो पीएल जनरली अभी तक आपको इरिटेट इतना करेंगे आपको कि आप उन्हें तो गाली दोगे। ऑफकोर्स हम भी गाली दिया करते थे मिलकर, और अभी भी देते हैं जो फेलोज़ है बचे हुए, वो गाली देते हैं। क्यों देते हैं? बहुत सारे ऐसे भी पीएल हैं जिनको गाली नहीं पड़ता, बहुत सारे रीजंस हैं, तो इसीलिए। तो वह फिर क्या हुआ कि फिर हम पहुंच गए। ऐसे मैं इस वीडियो में सिर्फ जर्नी की बात कर रहा हूँ, बहुत पार्ट है, पीएल के भी बारे में बताऊंगा, इस पीएल के बारे में बताऊंगा, स्पोक के बारे में, सभी की चिट्ठी कहानी इस पर खोलने वाला हूँ। तो फिर हम पहुँचे अपने डिस्ट्रिक्ट पे, फिर हमें एक ओरिजिन पॉइंट था हमारा, कोऑर्डिनेट, वहाँ वहाँ थे। हमने एक घर लिया जो हमने खुद ही लिया था मिलकर, तो घर लिया तो उसको हमने वो घर जो मिलता है ना उसको फेलो हाउस कहते हैं। फेलो क्योंकि वी आर द फेलोज़, मैं और मेरे दोस्त सभी मिलके फेलोज़ कहलाते हैं। तो हम लोग जिस हाउस में रहते हैं उसको फेलो हाउस कहते हैं। पीएल क्या करता है, पीएल एक बंदा है जो फेलो हाउस का आके बार बार देख रेख करेगा, एज अ पेरेंट्स के तौर पे वो आते रखे, तो वो ऐसा रहता है, तो वो हमें मिला। फिर हम फेलोशिप फेलो के हाउस के अंदर हम लोगों ने इन किया, अपने अपने पूरे बैग और बड़े बड़े भर भर कर लेकर इन किया। जाने के बाद फिर हम रहना शुरू किए। अब क्या है कि आप फेलो के अंदर, हाउस के अंदर घुसोगे तो ऑफकोर्स तुझे सामान चाहिए होगा, बिना सामान के नहीं घुसोगे। तो fellowship के अंदर बहुत ही अच्छा एक प्रोग्राम है, सेल्फ मैनेज fellowship.
इसके अंदर क्या होता कि आपको क्या करते हैं, ये पैसे दे देते हैं कि आधे पैसे दे देते हैं कि जिससे आप क्या करो, घुसने से पहले आप सामान खरीद लो। एटलीस्ट सच में अगर हम तीन फेलो थे तो हमें ज़रूरत थी, फ्रिज की ज़रूरत थी, वॉशिंग मशीन की ज़रूरत थी, खाने के लिए बर्तन चाहिए थे, गैस चूल्हे चाहिए थे, और अगर नौकरानी मिल जाए तो और अच्छी है। तो ये चीज़ें चाहिए थी जो बेसिक नीड थी हमारी, और बेड वुड सेट ये सब तो भी चाहिए थी। तो फिर फेलोशिप के अंदर अच्छा प्रोग्राम है सेल्फ मैनेज फेलोशिप का, उनकी तरफ से हमें पैसे मिले, एक एक बंदे को सभी को forty seven thousand rupees पर पर हेड को मिला था। मतलब हम तीनों के पैसे मिलाकर एक लाख के आसपास पैसे घुस जाते, तुम लोग जोड़ लेना, <laughs> कैलकुलेट कर लेना, तो ऐसे पुट जाते हैं। फिर क्या हुआ कि फिर हम जब पहुँचे थे तो हमने फेलो हाउस तो हमें मिल भी गया, बट हमें चाहिए था सामान ख़रीदना था, तो हम रहे कैसे फेलो फेलो हाउस के अंदर, तो इसलिए हम होटल पे ही स्टे किए थे, उसके भी पैसे रियम्बर्समेंट हो जाती फेलोशिप की तरफ से। और फिर हमने अलग अलग जगहों से सामानें खरीदे, सामान खरीद खरीद कर हमने फेलो हाउस को भर दिया। भरने के बाद भरने के बाद फिर हम सभी लोग इकट्ठा होकर रहने लगे फेलोशिप फेलो हाउस के अंदर। ऑफ कोर्स हम तीन अलग अलग लोग थे, अलग अलग पर्सनालिटी थे, कभी मिले नहीं थे, अलग अलग डाइवर्सिटी से थे। तो प्रॉब्लम ये है कि अलग अलग <laughs> डाइवर्सिटी के लोगों से मैच करना ना काफ़ी मुश्किल होता है, उनके नेचर अलग अलग होते हैं, जस्ट मतलब संभालना काफ़ी मुश्किल है। तो ये चीज़ें नेचर वाइज बहुत डिफरेंट होती है, तो एडजस्ट करना ना <laughs> जस्ट लाइक ऐसा है कि मतलब आ, समझो कि इम्पॉसिबल सा होता है एडजस्ट करना उन लोगों के साथ। हमने तीन बी एच के के रूम लिए थे, सभी एक एक रूम में रहते थे। रेंट्स काफ़ी ज़्यादा आता था हमारा, आ, क्योंकि हम पर हेड बंदे को ज़्यादा पैसे नहीं, हमें बोला गया था कि लोकेशन वाइज पैसा दिया जाता है फेलोशिप के अंदर कि आपके जो आप रहोगे एकोमोडेशन के लिए जो खर्चा आएगा वो लोकेशन वाइज फिक्स रहता है, इतने इतने अमाउंट्स रहते हैं। तो हमारा लोकेशन था संबलपुर के अंदर, तो ये काफ़ी पॉपुलर जैसा सिटी नहीं है, मतलब अच्छी सिटी है बट इतनी भी पॉपुलर नहीं है, ज़्यादा एकोमोडेशन के चार्जेस भी ज़्यादा नहीं होते। तो ऑफकोर्स हमें मतलब सस्ता में हमें लेना था और उनकी तरफ से भी हमें पर हेड थ्री थाउजेंड रुपीज़ मिल रहा था। तो फिर हम लोगों ने डिसाइड किया कि एक पर फेलो पे थ्री थाउजेंड रुपीज़ हमें मिलता है, तो हमें क्या करना चाहिए। फिर आ, तीनों के हमारे बात हुए, बट तीनों मान नहीं रहे थे, तो हम टू बी एच के की जगह थ्री बी एच के लिए हमारे सारे पैसे मतलब उसी के अंदर जाते थे, मतलब घर के अंदर। और फिर नौकरानी, अगर आप काम वाली बाई रखते हो, I am so sorry it's not a नौकरानी कहते हैं, बट काम वाली बाई it's good. तो वो काम बाई वाली बाई बाई रखी हमने, और बाई रखने के बाद फिर आ, रखने के उसके भी अलग से पैसे मिलते हैं। जब आपको ये इंडक्शन कराएंगे उस वक्त सब कुछ बता देंगे। इंडक्शन के अगर पीपीटी है मेरे पास तो ऑफकोर्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और तो चलिए वीडियो को लंबा नहीं करेंगे, अगले वीडियो में और भी बताऊंगा क्या होता है और आगे। ये जर्नी काफ़ी लंबी है, बहुत मज़ेदार होगी, तो बने रहिए मेरे साथ और please keep support me, subscribe कीजिए चैनल को।